Hello friends, welcome to my kitchen. तो आइए आज हम बनाएंगे गोभी पराठे। तो गोभी पराठे बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक गोभी ली हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डो तैयार कर लेते हैं। तो डो लगाने के लिए मैं यहाँ पर 2 कप गेहूँ के आटे ली हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी 4 स्पून बेसन, जिससे कि हमारे पराठे बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही खस्ते बनेंगे। और हम यहाँ पर डालेंगे 2 स्पून suji, स्वाद के अनुसार नमक, 2 स्पून ऑयल और इसे बिल्कुल अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेते हैं। तो देखिए डो हमारा लग करके बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसे साइड में रख देते हैं और हम गोभी को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ। अब हम इसे बिल्कुल अच्छे से वॉश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे गर्म पानी में भी धो सकते हैं, बट ये गोभी बिल्कुल फ्रेश है तो इसे हम नॉर्मल पानी से धो लेते हैं। अब मैं इसे कद्दूकस कर लूँगी। मैं सारे गोभी को ऐसे कद्दूकस कर लेना है। आप चाहो तो इसे क्रैशर में भी क्रैश कर सकते हैं, बट कद्दूकस किया हुआ गोभी बहुत ही बढ़िया होता है। तो चलिए हमने सारे गोभी को कद्दूकस कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक हमें यहीं पर डालना है, बाकी हमें बाद में नमक नहीं डालनी है। और इसे हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें जितना भी पानी है उसे हम हाथों से निचोड़ करके पूरे पानी को निकाल लेना है। तो देखिए इसमें बहुत ज़्यादा नमक डालने के बाद पानी जितने भी है वो भी सारे पानी को रिलीज कर लेता है। तो इसमें से हम पानी निकाल लेंगे। देखिए मैंने गोभी में से सारे पानी को निचोड़ ली, इतना सारा पानी इसमें निकल गया निचोड़ने के बाद। तो चलिए हम गोभी को अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची, 1 स्पून लहसुन कुटा हुआ, 1/4 स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून लाल मिर्ची पाउडर, 1 स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून आमचूर पाउडर और हाफ स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ स्पून साबुत जीरा और थोड़ा सा अजवाइन जिसे हम हाथों से क्रैश करके डालेंगे और 1 इंच अदरक का टुकड़ा जिसे हम कद्दूकस कर लेंगे। अब हम इसे बिल्कुल, अब हम इसमें डालेंगे सबसे लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे बिल्कुल अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को। तो देखिए हमारा स्टफिंग बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले गैस को ऑन कर लेती हूँ। अब हम इस पर तवा चढ़ा देंगे गर्म होने के लिए और हम इसमें थोड़े से आटे के लोई को तोड़ करके इसे राउंड राउंड शेप में हम बनाएंगे। और हमें इसे थोड़ा सा आटा में डस्ट करने के बाद इसे हमें रोटी की तरह बेल लेना है। तो बेलने के बाद अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। ऐसे स्टफिंग भरना बिल्कुल ही इजी, बहुत ही आसान है। इससे हमारे पराठे बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और बिल्कुल इजीली इसमें, अ, हमें भरा भी जाता है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। अब हम इसे फ्लैट कर लेंगे और इसे आटे में डस्ट करके और पराठे के शेप में हम इसे बिल्कुल आसानी से बेल लेंगे। देखिए हमें कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है पराठे में बेलने में और बिल्कुल कहीं से नहीं फटेगा।
तो अब हमारा तवा गर्म है तो हम तवे पर पराठे को डाल देंगे और इसे हम लो फ्लेम पर सेकने देंगे। तो एक साइड अच्छे से सेक गया है तो अब हम इसे दूसरे साइड पलट लेंगे। आप इस पर घी, बटर या तेल आप जो भी लगाना चाहते हैं आप इसे लगाइए, दोनों साइड से बिल्कुल अच्छे से सेक लीजिए। देखिए हमारा पराठा बिल्कुल अच्छे से सिका गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ऐसे ही हम दूसरे पराठे भी बना लेंगे। तो हम दूसरे पराठे को भी बिल्कुल इसी तरीके से बना करके तवे पर डाल देंगे। तो ये बनाना बिल्कुल ही इजी है, बिल्कुल ही आसान है। आप ही अपने घर में बिल्कुल इसे आसानी से बना सकते हैं और इसे कहीं से भी फटने की डर नहीं होती। आप इस तरीके से अगर स्टफिंग को भरेंगे तो। तो देखिए हमारे दूसरे पराठा भी रेडी हो गया है। इसे भी हम वैसे ही बेल लेंगे और इसे भी हम सेक लेंगे। तो, तो इसी तरह से हम सारे पराठे को बना करके सेक लेंगे। देखिए इस तरह से जब ऊपर से ब्राउन हो जाए तो ही दूसरी साइड से पराठे को पलटेंगे। तो हमारा ये भी पराठा बन करके रेडी हो गया। इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेंगे और ये बिल्कुल ही इजी, बिल्कुल ही आसान है। तो हमारा पराठा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर मेरी रेसिपी अच्छी।